हाय दोस्तों, मेरा नाम है Parag Pal और आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। दोस्तों, आप सब लोग जानते हैं कि बिल्डिंग का प्लान बनाना, उसका Section Elevation बनाना एक सिविल इंजीनियरिंग के लिए एक ओन जॉब होता है। अगर आपको इस जॉब में बहुत इंटरेस्ट है तो दोस्तों आपकी हेल्प करने के लिए मैं हमेशा रेडी हूं। तो आपके लिए मैंने एक प्लान, ये हम एक प्लान निकाला है जिसके माध्यम से ये प्लान आप डाउनलोड कर सकते हो फ्री में मेरे वेबसाइट के ऊपर जाके, जिसका नाम है www.civilnotes.com। अगर आपको ये प्लान डाउनलोड करना है तो इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। आपको इस प्लान को समझना बहुत जरूरी है, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखना मत भूलिएगा। देखिए, सबसे पहले हम इस पूरे प्लान में आपको जी प्लस सिक्स स्टोरी का एक रेसिडेंशियल प्लान दे रहे हैं, जिसमें हमने इस तरीके से एक प्लान बनाया है। ये नीचे का एरिया है, यहाँ पे हमने पार्किंग एरिया रखा है और इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल रूम रखी है, एक वेटिंग रूम रखी है ड्राइवर के लिए और यहाँ पे टॉयलेट बाथरूम रखी है। आप यहाँ पे देख पाएंगे हमने विंडोज और कॉलम को कैसे रिप्रेजेंट किया है। तो अगर आपको और कोई प्लान बनाने हैं तो आप इस प्लान को रेफर कर सकते हो और इसी प्लान को रेफर करके अपने फाइनल प्लान भी बना सकते हो। तो आप देख पाएंगे हमने यहाँ पे किस तरीके से विंडो और यहाँ पे कॉलम रखा है और ये हमने डोर्स भी यहाँ पे रखे हैं। हमने यहाँ से स्टेयरकेस रखी है, ठीक है। उसके बाद जो टॉप फ्लोर प्लान है वो हमने इस तरीके से बनाया है, जिसमें सबसे पहले ऊपर आएगा बंदा तो सबसे पहले एक फ्लैट इस साइड में रखा है और एक फ्लैट हमने इस साइड में रखा है और यहाँ पे हमने टॉयलेट रखे। मतलब कोई भी घर में आएगा आपके तो यहाँ पे आएगा, ये आपका डाइनिंग हॉल हो गया, मतलब मेन हॉल हो गया, इधर किचन, यहाँ पे आपकी एक बेडरूम, यहाँ पे आपकी दूसरी बेडरूम, मतलब it means it is a two B H K flat. Okay right. After that यहाँ पे हमने टॉयलेट रखा है। उसके बाद सिमिलरली सेम मल्टीप्लिकेशन हमने इधर किया है और इसका जो कॉलम की पोजीशन हमने दी है हमने इस तरीके से दी है, आप देख पाएंगे यहाँ पे, राइट, यू कैन सी, ठीक है। सिमिलरली ये जो हमने बनाया ये पूरा जो एरिया है हमारे पास, जो टोटल एरिया है दैट इज 14.63 बाय 10.97 मीट्रिक। आप इसको स्क्वायर फीट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है, तो आपको स्क्वायर फीट में प्लान मिल जाएगा, ठीक है, बस आपको कन्वर्ट करना है। तो ये प्लान है 10.63 बाय 10.97, 14.63 बाय 10.97 का। बाकी के हमारे जितने भी फ्लोर है सारे इस जैसे ही है। उसके बाद यहाँ पे जो चीज है जो आपको सीखना चाहिए वो है कि किस तरीके से हम नॉर्थ पॉइंट दिखाते हैं, ओके, और हमने उसका यहाँ पे आपको Section भी दिखाया कि कैसे Section होगा। तो देखिए यहाँ पे नीचे, okay, here we will have the plan, मतलब यहाँ पे आपका पार्किंग एरिया है तो बंदे यहाँ से चढ़ेंगे, ठीक है, यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आने के बाद आपका कैसा बीम रहेगा, देखिए हमने यहाँ पे प्रॉपर दिखा है। स्टेयरकेस हमने यहाँ पे दिखाया है आपको कैसे कर, कैसे यूज करनी है। छज्जा हमने दिखाया कि कैसे यूज करना है। विंडोज हमने दिखाई है कि इस Section में कैसे दिखानी है, वॉल को कैसे दिखाना है, डोर्स को कैसे दिखाना है, ठीक है, ये सारी चीजें हमने इसमें आपको दिखाई है, ठीक है। और यहाँ पे ऊपर एक टैंक रखी है, राइट। उसके बाद हमने इसका एक Section निकाला है, दूसरा Section, ओके, हमने अलग अलग Section लिया, एक वाई वाई Section लिया है और एक एक्स एक्स Section लिया है। तो अगर आपको मैं Section दिखाऊं तो आप देख पाएंगे ये एक्स एक्स Section है यहाँ से लेके यहाँ तक, और वाई वाई Section हमने यहाँ से लेके इधर तक लिया है, ऐसे इस लाइन में लिया है। तो ये हमारा वाई वाई Section है। ओके, सिमिलरली जब भी हम कोई सबमिशन प्लान बनाते हैं तो हमें ये इंपॉर्टेंट होता है कि हमें हमारा पोजीशन देना होता है कि रोड से कितने डिस्टेंस पे आपका घर है, क्या है, तो गेट कहाँ से है, प्रपोज बिल्डिंग कहाँ पे है, स्टेयरकेस कहाँ पे है, ठीक है, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे ऐसे देनी होती है। तो आप इस पूरे प्लान को रेफर कर सकते हैं, ठीक है, फॉर प्रॉपर प्रिपरेशन। और साथ ही साथ हमने यहाँ पे Elevation भी बनाया है कि आपका बिल्डिंग का Elevation कैसे रहेगा। ये हमने इधर एक टेक्सचर बनाया है, ये गेट है, ठीक है, फ्रंट गेट, इस तरीके से हमने यहाँ पे Elevation बनाया है, ठीक है, आप देख पाएंगे, राइट। तो दोस्तों इस पर्टिकुलर फाइल को अगर आपको डाउनलोड करना है तो बेझिझक आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी हुई है उसके ऊपर क्लिक कीजिए, ओके, और बिल्डिंग के प्लान को डाउनलोड करना मत भूलिए। Have a nice day, bye bye.